वादर से फायदे में आपका स्वागत है मैं होडींपी काल रहा है और इस समय देखे तो निफ्टी लाल निशान में आ चुका है आज सुभे जो अच्छी बड़क थी निफ्टी ने वापिस खो दी है और अब उननचा सो का स्तर भी ब्रेक किया वापिस नीचा है और उसके तरवे लाल निशान में आ चुका है मार्केट साथी संसेक्स भी सो नहांकों के नुकसान के साथ ट्रेड करता हूं नजर आ रहा है इस बीच ऐसे कुछ कॉंटर्स भी हैं जो अपनी बड़त को भी भी बनाये हुए हैं फटावार से उनको देख लेते हैं और उसके बाद लाल निशान में आ चुका है साथी नजर रखने होगे इंसेक्टिसाइड इंडिया पे भी है क्योंकि कई खबरे इसके रिगार्डिंग निकल के आ रहे हैं पहली खबरत हुए है कि दो तीन ने प्रड़क्ट लांच करने वाले हैं एकुटी डैलुशन की बास सामने निकल आ रही है दो ने प्रड़क्ट लांच होंगे ये भी मेंज्मे oportun में ने कहा साथी हैं नै प्रड़क्स में देरा में करीब 50 के खरच करने क्यों रहे और क्या क्या कहा मेनेजमेंट ने आई सुन लेते हैं उनको प्रेजेंट एक्सपेंशन्स हैं जम्मू में और राजिस्थान में यह सब हमने इंटर्नाल अक्रूगल से फंड किये हैं गुजरात को भी हम जो फर्स फेज है इसको अपने इंटरनल अक्रोल सही कंप्लीट करेंगे लेकिन आगे जो हम गुजरात में बड़ा एक्सपेंशन करना चाहते हैं उसके लिए हमें थोड़ा सा डिलूशन शायद करना पड़ेगा तो 8 से 10 परसेंट का डिलूशन हम लोग टार्गेट कर रहे हैं और जैसे ही हमें सही वेलूशन मिलेगी क्योंकि मार्केट इस वक्त खराब है जैसा आप कह रहे थे तो अभी मुझे लगता नहीं है कि ठीक टाइम है और हम लोग मेजर ग्रोथ पर जा रहे हैं हमने करीबन पौने 600 करोड का टर्नोवर पिछले साल में किया और करेंट इयर में 800 करोड टार्गेट कर रहे हैं और जनली हमारा 55-60 परसेंट टर्नोवर आधे साल में होड़ा था है तो मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग सब्टेंबर क्वाटर की अचीवमेंट कर लें तो हम लोग प्रूफ कर पाएंगे कि येस वी आर ग्रोइंग अड़ी राइट पेस और वही शाथ एक सही टाइम होगा जब हमें सही वेल्यूशन मिल पाईगी तो हम लोग कुछ महीने का इंजार करके एक बार डिलूशन करेंगे जिससे कि हम अपनी जो फर्दर ग्रोफ हो उसको फंड कर सके हैं देखे हर कंपनी पैसा जुटाना चाहती है और विस्तार करना चाहती है लेकिन सबसे इंपॉर्टन बार जो इस पूरी मेंजमेंट की बाइट में समझ में आई ये है कि जो एकुटी डिलूशन तो करना चाहते हैं आट से दस परसें लेकिन अभी नहीं करेंगे वो एक मौके की तलाश में है जब मार्केट की स्थिटी कुछ हद तक बैतर हो जाएगी उनको विस्तार तब करने में ज्यादा फायदा होगा क्योंकि भी सरकमस्टांसिस काफी खराब है अगर आप स्टिक सेल के लिए भी जाएंगे तो आपको रखम उसे साब से नहीं मिलेगे तो यह एक मेरिमेंट का काफी सही बयान है और ज्यादा देखे तो इंपॉर्डेंस यही रखता है कि आठ से दस परसेंट कंपने अब स्टिक सेल करने वाले ने प्रोड़क्ट उनकी लिस्ट में जरूर है जो लाउंच करेंगे लेकिन स्टिक सेल के बज इसमें मेरिमेंट ने खुद कबूल किया है और वार से दस परसेंट सेल कर सकते हैं इसके आप निज़र रखें हलाकि वेलिशन टर्म्स पर वे कमफरेटेबल नहीं है लेकिन उनका मानना है कि शेफ सप्नेंबर तक इस चीज़ पर आगे बढ़ सकते हैं